Hello friends, Ashu's home kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ विंटर स्पेशल एक स्वीट रेसिपी जिसका नाम है gajar ka halwa. ये खाने में जितना टेस्टी है उतना ही बनाने में भी आसान है। मैं इसे आज बना रही हूँ बिना मावा खोए के। क्या क्या लगेगा इंग्रेडिएंट, चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है 1 kg गाजर लाल वाली, जिसको मैंने धो के अच्छे से ग्रेट कर लिया है। हाफ kg मैंने यहाँ पे फुल क्रीम लिया है दूध, आप इसकी जगह नॉर्मल दूध भी यूज़ कर सकते हैं। चीनी यहाँ पे मैंने ली है टेस्ट के अकॉर्डिंग आधा कप। ड्राई फ्रूट्स मैंने लिए हैं बादाम, काजू, किशमिश और 4 इलायची ली है जिसको मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है। 2 बड़े चम्मच मैंने देसी घी लिया है। इसको बनाना बहुत आसान है। चलिए फ्रेंड्स अब स्टार्ट करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।
यहाँ मैंने एक non-stick कढ़ाई ले ली है फ्रेंड्स। गैस ऑन कर लेते हैं। कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। कढ़ाई गर्म होने के बाद इसमें ऐड कर दूंगी मैं घी। 2 बड़े चम्मच में से मैंने थोड़ा सा घी यूज़ करा है, थोड़ा सा मैंने बचा दिया है जिसको मैं थोड़ी देर बाद यूज़ करूंगी। घी को मेल्ट होने देंगे अच्छे से। घी अच्छे से मेल्ट हो गया है और गर्म भी हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे गाजर को। फ्लेम को हमें गाजर डालते समय सिम पे रखना है और उसके बाद जब हम इसको चलाएंगे तो हमको इसको मीडियम फ्लेम पे करना होगा। थोड़ा थोड़ा करके आप इसको ऐड कीजिए। फ्लेम मीडियम करके हम इसको मिलाएंगे अच्छे से। 10 मिनट तक हमको इसको अच्छे से चलाते हुए मिलाना होगा। 10 मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स और ये अच्छे से भुन गया है और थोड़ा थोड़ा पक भी रहा है। इसमें आपको पानी डालने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। 2-3 मिनट इसको और चलाएंगे ताकि गाजर का जो रंग है वो थोड़ा सा और चेंज हो जाए। 10 मिनट बाद मैं ये बचा हुआ घी फिर से ऐड करूंगी इसमें।
5 मिनट और मिलाएंगे इसे अच्छे से। घी डालने के 1 मिनट बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी शुगर। गाजर में ऑलरेडी थोड़ी सी मिठास होती है, तो आप चीनी का जो स्वाद है वो अपने हिसाब से रख सकते हैं। मिला दूंगी मैं इसे अच्छे से, चला देंगे। चीनी को डिसॉल्व होने तक हम चलाएंगे अच्छे से। गाजर का रंग भी बहुत अच्छा हो गया है, चेंज हो गया है। चीनी अच्छे से घुल गई है फ्रेंड्स। अब हम इसमें ऐड करेंगे फुल क्रीम मिल्क। इसको अच्छे से हम बस थोड़ा सा अच्छे से मिला देंगे। अब इसी के साथ दूध डालने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी इलायची और ड्राई फ्रूट्स, ताकि ये दूध के पकने के साथ साथ ड्राई फ्रूट्स भी सॉफ्ट हो जाए। मिला देंगे। अब हम इसको 15 मिनट के लिए दूध के सूखने तक इसको मीडियम हीट पे रखेंगे और बीच बीच में इसको हम चलाते रहेंगे। आपको इसको ढकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, इसे बीच बीच में चलाते भी रहें। 15 मिनट हो गए फ्रेंड्स, मैंने इसको बीच बीच में चला भी लिया था। दूध अभी थोड़ा सा कम रिड्यूस हुआ है, इसे हमें पूरा रिड्यूस होने तक पकाना है। आप चाहे तो आंच को तेज करके भी, फुल फ्लेम पे करके भी इसको रिड्यूस कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको इसको चलाते रहना पड़ेगा। अब मैं इसको 5 से 7 मिनट अच्छे से चलाती रहूँगी फुल फ्लेम पे, जिससे कि दूध जल्दी से रिड्यूस हो जाए और फिर हमारा gajar ka halwa तैयार है।
5 से 7 मिनट फुल फ्लेम पे इसको मैंने चलाया है। दूध अच्छे से सूख चुका है इसमें और हमारा हलवा भी बनके तैयार है। आप चाहे तो इस स्टेज पे भी इसको सर्व कर सकते हैं या चाहे तो इसको और भी सुखा सकते हैं। Gajar ka halwa तैयार है, वो भी सिर्फ 30 मिनटों में। गैस ऑफ कर देंगे। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसको सर्व करेंगे। लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारा इंस्टेंट gajar ka halwa, वो भी सिर्फ 30 मिनटों में और बिना khoya mawa के। इसे बनाना आसान है। एक बार आप इसको अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके अपने एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। लाइक कीजिए मेरे वीडियोस को, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching Ashu's Home Kitchen. Thank you.